यमी यमी खीर के साथ होने वाला है खाने का शुभारम राशी और जिगर के अनमोल रतन तोलू मोलू का और देखिए तो सीरियल साथ्या में ये शुभारम किसके हाथों होने वाला है भाई गोपी और एहम की लाडली मीरा के हाथ हो कि मीरा मेरी पौत्री बड़ी है उन दोनों से तो मीरा के हाथ से वो अन प्राशन करवा रहा है सीन क्या है कि हमारे बच्चे चे मीने के हो गए हैं तो वो अभी तक फ्रूट जूस दूदी पी रहे हैं तो अभी ओफिशिली विए दूइंगा स्मॉल फंक्शन पूजा आफ्टर बिच दे के इट प्रॉपर फूट वाँ भई घर में इतनी शांदार रसम हो रही है फिर तो आज राशी और जिगर फूले नहीं समा रही होंगे ना जिना पर्दे के पीछे के इस लाड को देखकर भुलावा मत रखिये अजी सीरियल में कहानी तो कुछ और ही है जहां राशी वहां मुसीबत ये देखिये जिगर ने तो राशी को बच्चों से तूर रहने का फर्मान सुना दिया है Sinh wise तो वही है मैं Jigarji को मना ने की कोशिश कर रही हूं और फिलाल वो मुझे बच्चों को हाथ भी नहीं लगाने दे रहे हो We do, like how Meera So वही मैं purposely I'm just telling her to keep I'm trying to keep away from my kids मैंने उनसे यही कहा कि जिगर जी आपने एक मार से अपने बच्चों को खाना खिलाने का हग चीन जी तो ऐसा हुआ है तो जिगर जी मुझे खाना नहीं खिलाने दे रहे मेरे बच्चों को हाथ तक नहीं लगाने दे और मैं बहुत दुख्यू है मैं उनको बनाने की पूरी कोशिश करें पर आप नहीं बता दो राशी बेन जिगर की नाराजगी तो कुछ भी नहीं अभी तो जिगर बाबू तलाग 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 का बड़ा बम फोड़ने वाले हैं मैं बहुत गंदा रियाक्शन में मुझे बिलीव ही नहीं हो रहा है अल्रेडी जिगर जिगर मुझे से पहले हमारे जगड़े के टाइम पर ही बता दिया कि मैं तुमसे तलाग चाहता हूँ और आभी तो पूरे परिवार को बताने जा रहा है तो मैं उसी टेंशन में जिगर दुखी और परिशाने और यदी ये सोच उसके मन में आई है तब तो ओकी को जागरित होना पड़ेगा और एक रौदर रूप लेना होगा और फिर उस रौदर रूप के सामने राशी, उर्मी, मदू ये कोई टिक ही नहीं पाएंगे जी हाँ रौदर रूप की तयारी तो अब करनी ही पड़ेगी क्योंकि मामला बड़ा ही संगीन है जिगर और राशी की गलत पहिमिया अब हदे पार कर गई हैं तो देखते हैं इस सिचुएशन में अब उर्मिला और राशी क्या कलाकारी दिखाती है क्या राशी और जिगर का रिष्टा संभल पाएगा या फिर किसी नए ड्रामे की भेट चड़ जाएगा साथ ना मुंबाई आज तक